हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Bina Aalu Ke Mirchi Bada। ये बनाने में एकदम आसान है फ्रेंड। जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन करे और ज़्यादा मेहनत करने का मन ना हो तो आप इस तरीके से मिर्ची के पकौड़े बना सकते हैं बिना स्टफिंग के। ये झटपट बनकर तैयार हो जाता है और एकदम चटपटा लगता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मिर्ची की पकौड़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले बेसन का घोल तैयार करेंगे। 100 ग्राम के करीब बेसन लिए हैं, इसको अच्छी तरह से छान कर ले लिए हैं। एक गिलास में पानी लिए हैं, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर बैटर तैयार करेंगे। एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर में गुठलियाँ हो जाएगा तो बहुत दिक्कत होगा, फिर हमारे पकौड़े अच्छे नहीं बनेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से बैटर गाढ़ा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। इधर हम 5-6 मोटी हरी मिर्च लिए हैं, उसको छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिए हैं। मतलब एक मिर्ची को 3 या 4 टुकड़े में काट लिए हैं, उसका बीज भी निकाल लिए हैं। इस तरीके से घोल होना चाहिए, आप देख सकते हैं। बैटर को 10 मिनट रेस्ट के लिए रखे थे फ्रेंड, 10 मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 1 टीस्पून अमचूर पाउडर। इससे अच्छे टेस्ट आएँगे हमारे पकौड़ी में। बिना स्टफिंग के बना रहे हैं फिर भी एकदम स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर डाले हैं, इससे एकदम अच्छे टेस्ट आएँगे। सबको अच्छी तरह से मिला लिए हैं फ्रेंड। तो सबसे लास्ट में हम इसमें एक चुटकी के करीब मीठा सोडा डालेंगे, 1/4 टीस्पून। उसके बाद मीठा सोडा डालने के बाद एक चम्मच के करीब पानी डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे बैटर को। ज़्यादा नहीं फेंटना है। मीठा सोडा जब बनाने का हो तभी डालें, पहले से ना डालें। तो अब हम मिर्ची को इसमें डाल लेंगे और इस तरीके से चम्मच की सहायता से मिला लेंगे। जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो और ज़्यादा मेहनत करने का मन ना हो तो आप इस तरीके से मिर्ची के पकौड़ी बना सकते हैं फ्रेंड। टी टाइम स्नैक चाय के साथ खाने के लिए। इधर कढ़ाई में ऑयल पहले से था, गरम हो गया है।
लो टू मीडियम फ्लेम में। तो अब हम चम्मच की सहायता से निकालेंगे, एक एक उठाकर डालते जाएँगे कढ़ाई में इस तरीके से आप देख सकते हैं। एकदम क्रिस्पी चटपटा ये पकौड़े बनकर तैयार होता है फ्रेंड। स्टफिन वाला मिर्ची बड़ा बनाने में थोड़ा ज़्यादा मेहनत लगता है, ये आप आसानी से झटपट कभी भी बना सकते हैं बिना कोई झंझट के। पाँच मिनट में आपका ये पकौड़ी तैयार हो जाता है और एकदम चटपटा भी लगता है। तो इसको तुरंत नहीं पलटना है, इसको सेकने देना है। लो टू मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट तक एक तरफ से सेकने देंगे। जब कलर चेंज होने लगेगा तभी पलटेंगे। चार मिनट के करीब पका लिए हैं फ्रेंड, तो कलर चेंज होने लग गया है। तो अब हम कांटे वाले चम्मच की सहायता से आराम आराम से पकौड़ी को पलट लेंगे। आप देख सकते हैं कितना फूला फूला मिर्ची बड़ा तैयार हो रहा है। आप चाहे तो इस तरीके से खड़े मिर्ची का भी बना सकते हैं, लेकिन हम काट कर बनाए हैं छोटे छोटे पीस में। एक मिर्ची को तीन टुकड़े में काट लिए हैं। एकदम करारे क्रिस्पी चटपटा बनकर तैयार होता है। तो अलटते पलटते हुए दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक मिर्ची पकौड़ी को तल लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, पकौड़ी हमारा अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम पकौड़ी को निकाल लेंगे छन्नी की सहायता से। पकौड़ी हमारा तैयार है गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड, गर्मा गर्म मिर्ची की भज्जी या पकौड़ी कुछ भी बोल सकते हैं आप इसे। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना फूला फूला क्रिस्पी पकौड़ी बनकर तैयार हुआ है, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में झटपट। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ प्याज डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, इससे एकदम चटपटा टेस्ट आएगा फ्रेंड। थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर छिड़क देंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा चटपटा नहीं खाना है तो आप लाल मिर्ची को स्किप कर सकते हैं। ऊपर से बारीक हरा कटा हुआ धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन हम भूल गए हैं फ्रेंड, स्किप हो गया है वीडियो, धनिया नहीं डाले हैं। धनिया डाल देने से थोड़ा सा देखने में अच्छे लगेंगे और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो चलिए हम आपको एक पकौड़ी तोड़कर दिखाते हैं फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड कितना क्रिस्पी डिलीशियस फूले फूले मिर्ची बड़ा तैयार है। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये रेसिपी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।